मैं जानती हूँ हम सब यहां अपनी लाइफ से फ्रस्टेटिड हैं परिशान हैं हम सबकी लाइफ में कोई लाइफ कई प्रॉब्लम्स होती हैं और उन सब को दिल के किसी कोने में छुपा कर, हम सब अपने बस रिष्टों को समीट कर और आगे बढ़ने की कोशिश करते रहते हैं, मतलब यह रहता है ना कि बस हम पर जो बीत रही है ना, हमारे साथ, हमारे आसपास जो हैं, उन पर यह ना बीते, इसलिए हम अपने सारे फ् बस रात में ही वहार आता है, जब सोने से पहले हम कितना परिशान होते हैं और कितना अंदर से दुखी होते हैं, यह तो बस हम और हमारा फिलो जानता है, इसलिए तो जब भी हम इन चीजों से गौझ रहे होते हैं, तो शायद हमारे पास कोई होता भी नहीं है, जिसे हम वत बती चली जाती है ना तो अंदर से घुटन होने लगती एंग इतनी जादा होती है न कि फिर वो बहर हमारे क्यरक्टर पर दिखने लगता है हमारे आंगर इश्यूद भढ़ जाते हैं जिसके काराण हमारे पास जो होता है न हम शायद वह भी दिरे-दिरे खोने लग जाते हैं सिर्फ अपने behavior की वज़े से हम अपने पूरी कोशिश करते हैं कि हम अपने रिष्टे निभाने में कोई कमी न छोड़ें लेकिन फिर भी कही न कहीं कोई कमी रही जाती है और उसके बाद अफसोस होता है और कुछ बचता नहीं है एक तो न हम regret करते हैं कि काश काश मैंने ऐसा कर लिया होता तो आज यह मेरे साथ होती काश मेरे दो माक्स और सदा आज जाते न तो मेरा exam clear हो जाता काश मुझसे यह गल्ती नहीं होती न तो यह मुझ जो होता है अच्छे के लिए होता है. हम सब अपने अपने इतना उलजे हुए हैं, कोई अपने toxic relationship से परिशान है, कोई अपने toxic parent से परिशान है, कोई generation gap की misunderstanding से deal कर रहा है, तो कोई कुछ और. उन सब चीज़ों को side में रखते हुए हम यहां आते हैं, ताकि अपने कुछ दिल कोई बातें यहां बोल कर अपने मन को हलका कर सकें और इसलिए अगर मतलब यह लगता है ना कि काश कोई तो होता कोई तो होता जो हमें समझ सके कोई एक ऐसा इनसान होता जिसके गले लगकर हम दिल भर कर रो सकते कोई एक ऐसा होता जो हमसे सवाल नहीं करता हमें समझता कोई एक ऐसा होता जो हमारी आँखों में देखकर हमारे दिल का हाल बता सकता हमें देखकर बता देता कि हम कितने परिशान है और हमें उसकी कितनी जरुत है कोई एक ऐसा होता जो इतना कह दे कि तू टेंशन मतले मैं होना मैं खड़ा होन सब ठीक हो जाएगा कोई ऐसा कोई ऐसा होता जिसकी गोद में सिर रखकर हम दुनिया का सबसे बड़ा सुकून पा सकते और वो अगर एक बार सिर पर हात फेर देना तो बस यह लगता कि दुनिया की सारी खुशी दुनिया की सारी दौलगत एक तरफ और यह खुशी यह मिन्ह दूश्य क्पने पूरक छोड़ से पकेले रखेसिक हंग और इस All जोड़ सुने को इतना प्यार करना जो और हमेशां आपके पास ही युए कि यह इसन भे मारे पास नहीं होता है तो तो डोड़ा नहीं बंग्र जाते घोना पाते हैं धंग से चुपा नहीं पाते हैं और सब खुद तो बिखरे ही होते हैं और बागी सब चीज़ें भी धीरे-धीरे विखरने लग जाती हैं फिर जो होता है ना वह होता है के ऑपने डेप्रेशन सुसाइडल थॉट्स अंसाइटी पैनिक अंट्आक्स यह सब अब हम बात कर लेते हैं तो प Signal के साथ इशूस भहूद होते हैं है नाटक नोटन की है तुमसे बस कैना नहीं चाहते हो तुम बस किस चीज की कमी कर रहे हैं कौन से कश्ट पड़ रहे हैं तुम पर और सुखस होते हैं जिनकी आएंक्गों में इतनी एक्सपेक्टेशन होते हैं हमारे लिए क्यारियर का इतना प्रेशर होता है हमारे उपर कि बस रिष्टदारों के फोन आते हैं कि रिजल्ट आया बेटे का एक्जाम निकला कि नहीं निकला यह कुछ कर भी पाएगा लाइफ में कि नहीं ऐसा ही रहेगा हर सुबह जब कोचिंग या कॉलेज जाते ताइम अपने पेरेंट्स को देखते हैं तो हमारे माबब की आँखों में एक वह एक्सपेक्टेशन होती है कि यह कुछ करके दिखाएगा और अगर नहीं हुआ तो उस टाइम पर कौन हमारे लिए खड़ा होगा जब हम नहीं कर पाए यहीं चीज़े हमें इतना अंदर तक ले ड सेंद आएगा इसका कि नहीं कब तक हमें सफर करना होगा कब तक यह सब सेंद करेंगे हमें भी तो किसी की जरुत है ना जो हमें समझे थांट्यू